क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हमारे सोलर सिस्टम में दो सूरज हो जाएं तो नजारा कैसा होगा नहीं ना लेकिन आज हम आपको बताते हैं प्रकृति की सबसे खुपसूरत रचना यानि इनसान अपनी बुधी के दम पर सोलर सिस्टम में एक छोटा सा सूरज बढाने की कोश्च में चुटा है दरसल हमारे सोलर सिस्टम में एक ऐसा ग्रह है जिसे एक स्टार में बदला जा सकता है इस ग्रह का नाम है जूपिटर तो चलिए जानते हैं कि किस तरह से इनसान जूपिटर को एक तारे में बदलने की जद्दो जहत में लगा है Conspiracy Theorist की मानी तो NASA लंबे समय से एक Mission में चुटा है जिसे Lucifer Project का नाम दिया गया Lucifer एक Latin शब्ध है जिसका अर्थ है प्रकाश लाना कहते हैं कि इस Mission की मदद से NASA Solar System के सबसे बड़े ग्रह यानि जूपिटर को एक सितारा बनाने की कोशिश कर रहा है सूरज की तरह जूपिटर भी Hydrogen और Helium का बना है दोनों की Density की बात की जाए तो सूरज की Density 1.41 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है जबकि जूपिटर की 1.33 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब यानि दोनों की Density लगभग आसपास ही है सूरज की तरह जूपिटर का अपना मिनी सोलर सिस्टम भी है जानकर हैरानी होगी कि अकेले जूपिटर के 79 चान है जो इसकी परिक्रमा करते रहते हैं जैसा कि हम सब जानते हैं कि सूरज हमारे सौर मंडल में मौझूद सबसे बड़ा ऑपचिक्ट है और जूपिटर दूसरे नमबर पर आता है लेकिन साइंटिस इसे एक फेल्ड स्टार मानते हैं क्योंकि यह सूरे के बराबर elements यानि hydrogen और helium से बना है लेकिन इसका मास इतना नहीं है कि उसमें nuclear fusion की प्रक्रिया चनम ले सके असल में किसी भी स्टार का जीवन चक्र उसके मास पर depend करता है अगर मास ज्यादा होगा तो स्टार का जीवन चकर उतना ही छोटा और सितारी की fuel energy उतनी ही ज्यादा तेजी से जलेगी क्या आप जानते हैं कि ज्यादा मात्रा में lahe fuel energy होनी की वजह से ही तारे चमकते हैं Nuclear fusion तारे के core वाले हिस्से में होता है जा हाइड्रोजन और helium में fusion प्रोसेस होता है जिससे सूर्य एक विशाल पर मानू रियाक्ट की तरह काम करता है बात अगर जुपिटर के करें तो वह सूरज की तुला में एक हजार गुना हलका है इसलिए हमारे सोलर सिस्टम में दूसरा सूरज बनना तब तक संभव नहीं है जब तक ऐसे कई हजार जुपिटर मिलकर सूरज के साइस के ना हो जाएं लेकिन नासा इंपॉसिबल को पॉसिबल बनाने की कोशिश में लगातार काम कर रहा है भले ही जुपिटर को सूरज में तबदील करने की बात एक कॉंस्पिरेसी थियोरी हो लेकिन इसने कई बार लोगों का ध्यान अपनी ओर खीचा है इस थियोरी के हिसाब से जुपिटर के मास में कमी होनी की समस्य को सुधारा जा सकता है एक रासा ये है कि इसमें नुकलियर फ्यूइल को जोड़ कर नुकलियर फ्यूजिन का प्रोसेस कराया जा सकता है इसके लिए स्पेस प्रोब की मदद भी ली जा सकती है 1995 में नासा के स्पेस्क्राफ्ट गालिलियो प्रोब को जुपिटर पर भेजा गया था ताकि जुपिटर के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी मिल सके इसके लिए गालिलियो प्रोब अपनी हीच शील्ड में मौझूद कुछ वज्यानिक उपकरनों की मदद से ग्रह की गर्म सतह यानि होट स्पोट पर उतर गया चहां से उसनी कई जानकारियां भेजी ज्यादातर स्पेस प्रोब्स रेडियो आइसोटोप थर्मो इलेक्रिक जेनेरेटर यानि आटीजी नाम के एनरजी सोर्सेस का इस्तेमाल करते हैं और ठीक उसी तरह गयालियो में भी दो आर्टीजी मौजूद थे हर एक आर्टीजी में 17 पौंड का प्लिटोनियम 238 था जो प्रोब में बिजली देने में मदद कर रहा था लेकिन आट सल बाद 2003 में नासा ने गयालियो प्रोब को जुपिटर से दुरगटना ग्रस्त करा कर इस मिशन को खत्म कर दिया दुरगटना ग्रस्त होते ही जुपिटर की सता पर एक बड़ा काला धबबा दिखाई दिया ये धबबा लगभग 12,713 किलो मीटर चोड़ा था इस हिसाब से इसका काल लगभग पृत्वी जितना होगा हाला कि इस बाद का कोई खासा प्रमान नहीं मिला है इसके पीछे नासा का कहना था कि वो जुपिटर के मून्स को थर्दी के बैक्टीरा से दूशित होने से रोकना चाता था इसलिए उसने ऐसा किया जबकि कई कॉंस्पिरेसी थियोरिस्ट इसे सिर्फ एक छूट मानते हैं असल में नासा जुपिटर के अंदर एक एकस्प्लोजन करना चाता था जिससे चेन रियाक्शन पैदा हो और जुपिटर एक छोटे तारे में बदल जाए जाकोब वैंडर वार्प नामके एक इंजीनियर ने दावा किया है कि हैवी हाइड्रोजन की मौझूदगी में फिजिन रियाक्शन काफी बड़े थर्मो नुक्लियो फ्यूजन को भड़का सकता है जिससे जुपिटर एक सूरज की तरह जलने लगेगा इस तरह प्लियूटोनियम चरों पर दबाव बढ़ने की संभावना होगी हाला कि ये दबाव जुपिटर के अट्मस्फेरिक प्रेशर्स की वजह से नहीं बलकि 107,000 प्लस मील प्रती घंटे की तेजी से यात्रा कर रहे है प्रोब की वजह से बढ़ेगा अगर स्पेस क्राफ 107,000 प्लस मील प्रती घंटे की रफ्तार से यात्रा करता है और चरों से पहले 20 सेकेंड भी जुपिटर के वातावरण में फटने से पहले टिक जाता है तो वह अलग पक 500 से 600 मील की दूरी तै करने में काम्याब हो सकता है ऐसे में इसके गैसी हिस्से में प्रवेश कर प्रोब पर दबाव हजारों बार्स में होगा जिससे उस समय पैदा हुआ तापमान भी सबरदर्स्त होगा लेकिन इस बात को कई साल हो गए है और जुपिटर आज भी एक तारा नहीं बन पाया कॉंस्पिरिसी त्योरिस का कहना है कि जब नासा की पहली कोशिश फेल हो गए तो उसने अपना रुक साटन की ओर कर लिया जिसके बाद नासा ने 1997 में कसीनी स्पेस प्रोब साटन पर भेजा और शायद उसे वहां भी अपने मन मताबिक परिणाम नहीं मिले जिसके बाद उसने सप्टेंबर 15, 2017 को उसका खात्मा कर दिया लेकिन कुछ वैज्यानिकों का अभी भी ये मानना है कि नासा ने अभी भी हर नहीं मानी है और वो मिशिन लूसिफर को अंजाम देने की लगातार कोशिश कर रहा है खैर जो भी हो सच तो ये है कि सूरच जैसा दूसरा तारा बनाने के लिए हमें अपनी टेक्नोलजी को कई ज्यादा एडवांस बनाना होगा जिसमें कई साल लगेंगे लेकिन सूचने वाली बात ये है कि ऐसा करने पर कहीं हमारा सोलर सिस्टम गड़बड़ा तो नहीं जाएगा आपको क्या लगता है कि लूसिफर जैसे प्रोजेक्ट पर विश्वास किया जा सकता है हमें अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे अगर आपको आज का हमारे ये विडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें